दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप kisi Bhi App ko अपने फोन में disable se enable kaise kar सकते हैं। आपने किसी ऐप को डिसेबल कर दिया था, अब आप उसको इनेबल करना चाहते हैं तो वो कैसे आप करेंगे। तो फॉर एग्जांपल सबसे पहले तो हम आपको कि कोई एक ऐप ही जो है वो डिसेबल करके दिखा देते हैं, ठीक है, ताकि हम उसको आपको इनेबल करके दिखा सकें। जैसे यहाँ पे मान लेते हैं ये पड़ा है, ठीक है, जी पे, तो हमने इस पर क्लिक किया, ऐप इन्फो पे गए, यहाँ पे डिसेबल पे क्लिक किया, यहाँ पे डिसेबल ऐप पे क्लिक कर दिया, ये डिसेबल हो गया और ये मेरे फोन से यहाँ पे गायब भी हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, तो अब इसको इनेबल आप कैसे कर सकते हैं, दो तरीके से आप कर सकते हैं, दोनों हम तरीके बता देते हैं। पहला क्या है, सबसे सिंपल सा, आप जाइए अपने फोन में गूगल प्ले स्टोर पे, ठीक है, यहाँ पे हम चले जाते हैं प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद जिस भी ऐप को आपने डिसेबल किया था, जिसको आप इनेबल करना चाहते हैं, आप उसका नाम यहाँ पर सर्च कर लीजिए। जैसे कि हमने जी पे डिसेबल किया है, उसको इनेबल करने के लिए आप यहाँ पे जी पे सर्च करिए, या जो भी ऐप आपने डिसेबल किया उसको सर्च करिए। उसको सर्च करेंगे तो जैसे इंस्टॉल का बटन दिखाता है ना, वैसे यहाँ पे आपको इनेबल का बटन दिखाएगा। अब जैसे ही आप इस पे इनेबल पे क्लिक करेंगे तो ये आपके में इनेबल हो जाएगा और आपके फोन में आ जाएगा वापस। हम आपको दिखा देते हैं, आप यहाँ पे ये देख सकते हैं आ गया, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, आप कैसे इसको इनेबल कर सकते हैं किसी भी डिसेबल ऐप को। आपको जाना है अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का आपको इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आप करिए नीचे की ओर स्क्रॉल, नीचे की ओर स्क्रॉल करते ही आपको एक ऐप्स का ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे सी ऑल ऐप्स पे क्लिक कर लीजिएगा तो आपको ऑल ऐप्स दिखा देगा। अब आपको क्या करना है, आप चाहें तो किसी पर्टिकुलर ऐप को अगर आपको इनेबल करना है तो आप नाम लिख करके सर्च कर लीजिए, अदरवाइज आप यहाँ पे ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए और डिसेबल्ड ऐप का एक ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही डिसेबल्ड ऐप्स पे क्लिक करेंगे, जितने भी ऐप आपने डिसेबल कर रखे होंगे वो सारे आपको यहाँ पे दिखा देगा। जिसको भी आपको फिर से इनेबल करना हो आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे इनेबल का एक ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पे क्लिक कर दीजिए तो ये आपके फोन में इनेबल हो जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।